आपने एनजीओज का जिक्र किया, कौन से एनजीओज हैं, क्या किया उन्होंने?
देखिए, मैंने बहुत हरीडली जजमेंट को पढ़ा है, मगर इसमें Teesta setalvad का नाम बहुत स्पष्ट दिया है।
हम्म।
Teesta setalvad की एनजीओ थी, नाम तो मुझे मालूम नहीं है उनका। उन्होंने हर थाने में इस प्रकार की भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को इन्वॉल्व करने वाली एप्लीकेशनें दे दी थी और मीडिया का दबाव इतना था कि सभी एप्लीकेशनों को सच मानकर ट्रीट किया गया।
मीडिया और एनजीओज का एक नेक्सस था, आप कह रहे हैं, इन दोनों ने मिलकर बीस साल तक चलाया ये पूरा।
नहीं ना, 20 साल नहीं चला।
2002, अब 2022।
स्मिता बहन, सबसे बड़ी बात तो जनादेश होता है और जनता सब देखती है। 130 करोड़ लोगों के 260 करोड़ आँख होती है, 260 करोड़ कान होते हैं, सब देखती है, सब सुनती है। हम कभी चुनाव नहीं हारे। जनमानस ने, जनता ने कभी भी ये आरोप को स्वीकारा नहीं। मीडिया, एनजीओ और हमारी विरोधी पॉलिटिकल पार्टी आरोपों को चलाते गई। एक चला दिया कि सीडी के बारे में, सीडी लेकर राहुल शर्मा चले गए। वहाँ पर नोटिंग है, नोटिंग साइड पर रोज काम है, उसने अपने रिकॉर्ड में रखा है, कोई कानून को नहीं तोड़ा है और Supreme Court ने भी इसको स्वीकृत किया है।
बहुत से लोगों का मानना है कि एसआईटी इन्फ्लुएंस हुई थी, बीजेपी का दबाव था एसआईटी के ऊपर। हालाँकि Supreme Court ने तो कुछ और ही कहा है अभी, लेकिन इतने साल तक जब इन्वेस्टिगेशंस चल रहे थे तो उस टाइम सालों साल डिले करते गए, तो इस
देखिए, एसआईटी की रचना हमने नहीं करी थी, देश की सर्वोच्च अदालत ने करी थी। अफसर का चयन भी हमने नहीं करा था, देश की सर्वोच्च अदालत ने एनजीओ को सुनने के बाद करा था। और जो अफसर रखे गए थे वो भारतीय जनता पार्टी के रूल स्टेट से नहीं लिए गए थे, सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए गए थे। और तब तक सेंट्रल गवर्नमेंट बदल चुकी थी, यूपीए की आ चुकी थी,
तो एसआईटी इन्फ्लुएंस नहीं हुई थी आपसे?
जरा भी इंफ्लुएंस नहीं। और कोर्ट मॉनिटरिंग केस था, कैसे इंफ्लुएंस होती? इतने महँगे महँगे लॉयर एनजीओ की ओर से अपीयर होते थे,
पर जैसे zakia zafri कहती थी, जो आप महँगे लॉयर्स की बात कर रहे हैं कि आपकी तरफ के जो लॉयर्स थे वो बहुत हेविली पेड थे, उनकी तरफ से नहीं थे। एसआईटी के लॉयर्स जो थे वो लागत,
हमारी ओर से हमारे लॉ ऑफिसर ही थे और कोई नहीं था।
हाँ, उनको बहुत पैसे।
लॉ ऑफिसर को इतना पैसा नहीं मिलता है, आप जानती हो, इसके पेमेंट का एक सिस्टम होता है, इसका रेट, रेट शब्द प्रयोग ठीक नहीं है, मगर उनकी फीस तय होती है। और कई सारे इतने गलत बातें कि फायरिंग में सिर्फ मुसलमान मारे गए, कोर्ट ने आज ये भी नकार दिया कि ऐसा नहीं हुआ है।
फायरिंग में मुसलमान नहीं मारे गए, लेकिन आ, दंगों में तो मुसलमान मारे गए ना।
देखिए स्मिता जी, एक बात आप समझ कर चलिए, जिस तरह से 60 लोगों को जिंदा जला दिया था, उसका समाज में आक्रोश था, और जब तक दंगे नहीं हुए तब तक किसी ने इसका क्रिटिसिज्म भी नहीं किया, except Bharatiya Janata party. Congress party का एक भी स्टेटमेंट, पार्लियामेंट चल रही थी उस दिन, किसी ने दुख भी व्यक्त नहीं किया कि 60 लोगों को जिंदा जलाने की घटना का आप भर्त्सना भी नहीं करोगे, निंदा भी नहीं करोगे, इतनी बड़ी वोट बैंक politics होगी। आज Supreme Court ने यह भी कह दिया कि zakia zafri किसी और के निर्देशन पर काम करती थी। कई सारे विक्टिम्स का एफिडेविट एनजीओ ने साइन कर दिए, विक्टिम को मालूम ही नहीं है।
आपके हिसाब से किसने किया, क्यों किया zakia zafri के?
सब जानते हैं ना कि Teesta setalvad जी की एनजीओ ये सब कर रही थी,
लेकिन
केवल और केवल। और उस वक्त जो यूपीए की सरकार आई उसने ढेर सारी मदद करी है Teesta setalvad की एनजीओ को, ढेर सारी मदद करी है, सबको मालूम है, पूरे लुटियन दिल्ली को मालूम है।
Gujarat में तो आपकी सरकार थी इतने साल,
Gujarat में हमारी सरकार थी, मगर जो एनजीओ थे उसको भारत सरकार ने मदद करी है, सब जानते हैं। और केवल और केवल मोदी जी को टारगेट बनाकर ये सब किया गया, उनकी छवि को हानि पहुंचाने के लिए किया गया, उनको दंगों के केस में उनकी लिप्तता बनाने के लिए किया गया, मगर सत्य को कुछ नहीं होता है। ये लंबी लड़ाई मोदी जी ने बहुत धैर्यपूर्वक सारी वेदनाओं को, वो विष को हजम करते हुए लड़े और आज चमकते सूर्य की तरह सत्य बाहर आया है। मोदी जी जीत कर बाहर आए हैं। भारतीय जनता पार्टी के दंगों का कोई आरोप नहीं रहता। और मैं पूछना चाहता हूं, जो हम पर लगाते हैं, उनके शासन जहां जहां रहे हैं वहां दंगे नहीं हुए हैं क्या? उत्तर प्रदेश का वो इतिहास उठाकर देख लीजिए।
पर कभी लेबल नहीं लगा किसी पर,
समा लेबल लगाया नहीं आप लोगों ने, लेबल हमने थोड़ी ना लगाया है, थो, लेबल फैक्ट के आधार पर थोड़ी ना लगाया है।
आप भी नहीं लगा पाए एज अ पॉलिटिकल पार्टी।
नहीं, हम करते ही नहीं, हम करना भी नहीं चाहते, हम क्यों किसी पर लगाए लेबल?